सीधे आपके पास भारू प्रताप सिंग जी आते हुए सरकार को कितनी नंबर आप देंगे कैसा बजट रहा किसानों के मद्दे नजर जैसा कि सपस आप जो बोल रहे हैं कि दरसल बदला लेने की रणीती के तहट तो ये बजट नहीं लेकर आए गया आप क्या देख रहे हैं लेकर किसानों के लिए जो बड़े बड़े एलान सरकार के और से किये गया है कि आभास्टों में वो रहात उन्हें प्रदां करेंगे कैसा है मैंने तो मेरी उमर्हेस 70 साल मैंने कॉंगरेस को खुब देखा इसानों के लिए उन से मागा फिर बसपा को देखा सपा को पूझ हमने तो 14 में समर्थन किया था भाजपा का क्योंकि कॉंगरेस करती थी बेहिमानी और कुछ नहीं मानती थी फिर 17 में उत्तरपदेश के निवासी हैं इसलिए किया भाजपा का समर्थन क्योंकि वो लुटे रहे थी और 19 में भी किया और अब भी हम कह रहे हैं पहले हम अपनी बात बता देए अभी हमने बाबा को योगी बाबा को इबांदार समझके कोई सरकार नहीं आब आप जानो और जाने बित्त मंत्री किसान के लिए किसान आयो का गठन किया जाए और उसमें गहूं का किसान गन्ना का किसान आलू का किसान सरसों का किसान धान का किसान रखा जाए और उनके अनुसार उनकी सहमती से जो MSP तै की जाए उस MSP से कुछ होगा आज की MSP तो हम गहुं करते हैं धाटे में रहते हैं चुब दो हजार MSP है तीन कुंटल गहुं होता है किसीन ये जो भी उनोंने किया है ये अच्ण गरहे हैं घ्री कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं vote जीनी सब अच्छा बता रहे हम भी नहीं पना रहे हैं लेकिन हमने तो संजह में द लेकिन आज के जो क्रिशी को लेकर ऐलान किया गया है भानु जी आप इससे खुश है संतुष्ट है या फर नहीं है ऐसा है उस जो ऐलान किया गया है उसकी मुझे नहीं पता क्या ऐलान किया गया है मैं अपनी बात कह रहा हूं किसान आयो का गठन करना पड़ेगा और किसान कि शहमती से MSP बनानी पड़ेगी जब हम बना रहें सरकार तो हम मांगेंगे उनसे और वो वो हमारा पूर्य करेंगे लेकिन आप कहो कि MSP लागत मूल्य से भी कम हो और फिर MSP की कारंटी ले ले उस गारंटी से कुछ नहीं होने बाला है तो टिकैज साब जो कह रहे हैं वो सह पूर्ण आप कि या करूं रहे हुआ करेंगे ले लेड़े लेंगे लेगिन को चाहते एप पूर्ण आपके नहीं हो और वो पूर्ण आपके लेगई जहाँ आपके लेगगा सब्सक्तान है।